तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस हफ्ते बॉलीवुड और साउथ की मिलाकर तीन सबसे बड़ी फिल्में रिलीज होने जा रही है, जो कि बॉक्स ऑफिस पर कई सारे रिकॉर्ड्स बनाने वाली है और इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस हफ्ते की one of the top highest grosser फिल्में बनने वाली है। लेकिन दोस्तों इन तीनों ही फिल्मों को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर टक्कर देने वाली है पिछले दो हफ्तों से चल रही फिल्म kgf chapter 2 और kgf chapter 2 दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस की भी one of the biggest grosser film बनने वाली है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस हफ्ते रिलीज होने वाली फिल्में यानी कि Heropanti 2, Runway 34 और आचार्य के अभी तक के टोटल एडवांस बुकिंग कलेक्शंस और बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन के बारे में। साथ ही साथ बात करने वाले हैं kgf chapter 2 के अभी तक के टोटल Box Office Collection के बारे में और जानने वाले हैं दोस्तों कि इन तीनों ही फिल्मों में अपने पहले दिन की बाजी कौन मार रहा है और kgf chapter 2 क्या इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने तीसरे हफ्ते इन तीनों ही फिल्मों से आगे निकल पाएगी या नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी रॉकिंग स्टार Yash, अजय देवगन, टाइगर श्रॉफ और चिरंजीवी रामचरण के डाहट फैन से। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं बॉलीवुड के मास महाराजा अजय देवगन की one of the most awaited suspense thriller film Runway 34 के बारे में, जिसके लीड में आपको अजय देवगन सर के अलावा अमिताभ बच्चन और रकुलप्रीत सिंह नजर आने वाली है। दोस्तों 29 अप्रैल को रिलीज होने वाली एक मिस्टीरियस फिल्म है जिसे कि लगभग 130 से 140 करोड़ रुपए के बजट से बनाया गया है और इस फिल्म के सामने दोस्तों Heropanti 2 भी रिलीज होने वाली है। इस फिल्म के ट्रेलर को दोस्तों ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल चुका है। इस फिल्म के गाने भी दोस्तों एवरेज है, लेकिन दोस्तों इस फिल्म के सस्पेंस से भरे हुए प्रोमोज ऑडियंस को काफी पसंद आ रहे हैं। यही वजह है दोस्तों कि सुपरस्टार अजय देवगन सर की ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस हफ्ते लगभग 2000 स्क्रीन पर रिलीज होकर अपने पहले दिन लगभग 8 से 9 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है और बॉक्स ऑफिस पर इस साल की one of the top opener film बन सकती है। इस फिल्म को दोस्तों अगर अच्छे रिव्यूज मिलते हैं तो इस फिल्म का जो पहले दिन का कलेक्शन है वह लगभग 12 से 15 करोड़ का भी हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों ये film world wide box office पर 150 से 200 करोड़ रुपए की भी कमाई कर सकती है। दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म की जो एडवांस है वो अभी तक पूरी तरह से शुरू नहीं हो पाई है, लेकिन उसके बावजूद भी इस फिल्म ने अभी तक एडवांस में लगभग 35 लाख रुपए की कमाई कर ली है, जो कि एक तरह से काफी अच्छी एडवांस है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म Heropanti 2 की अभी तक की टोटल एडवांस के बारे में, तो दोस्तों बताते चले आपको कि अहमद खान के डायरेक्शन में बनने वाली एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है Heropanti 2, जिसे कि बॉक्स ऑफिस पर 29 अप्रैल यानी कि दो दिन बाद रिलीज किया जाना है।
इस फिल्म के सामने दोस्तों आपको अजय देवगन की फिल्म Runway 34 भी देखने को मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों उसके बावजूद भी Heropanti 2 के लिए ऑडियंस के बीच में काफी अच्छा बuzz देखने को मिल रहा है। बताते चले दोस्तों आपको कि टाइगर श्रॉफ, तारा सुतारिया और नवाजुद्दीन सिद्दीकी स्टारर इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर दो दिन बाद लगभग 2500 स्क्रीन पर रिलीज करने की प्लानिंग है, जिससे कि बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही दिन एक बंपर ओपनिंग मिलने वाली है। दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म की एडवांस बुकिंग को शुरू हुए अभी दो दिन भी पूरे नहीं हुए हैं और इस फिल्म ने एडवांस बुकिंग से अभी तक साढ़े तीन करोड़ रुपए के आंकड़े को आसानी से पार कर दिया है, जिससे ही दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Heropanti 2 के लिए ऑडियंस के बीच में जो क्रेज है वो कितना ज्यादा है। यह एक मास एक्शन एंटरटेनर फिल्म है जिसके दोनों ही ट्रेलर को ऑडियंस की तरफ से काफी पसंद किया गया था। अपने दूसरे ट्रेलर में दोस्तों इस फिल्म की कहानी के साथ साथ इस फिल्म में बेहतरीन डायलॉग्स की भी भरमार थी और यही वजह है दोस्तों कि टाइगर श्रॉफ की फिल्म Heropanti 2 के लिए ऑडियंस की जो एडवांस बुकिंग है वह लगातार बढ़ती ही जा रही है। अपने रिलीज से पहले तक दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन के लिए लगभग 8 से 9 करोड़ रुपए के एडवांस हासिल कर सकती है। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म का अपने पहले ही दिन का जो इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन है वह लगभग 20 से 22 करोड़ रुपए का रह सकता है। यानी कि दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस साल रिलीज होने वाली one of the biggest opener film triple R के हिंदी Box Office Collection को अपने पहले दिन पीछे कर चुकी होगी। बताते चले दोस्तों आपको कि टाइगर की इस फिल्म को अगर ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिलते हैं तो यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अपने लाइफ टाइम में डेढ़ सौ से दो सौ करोड़ रुपए की कमाई कर सकती है और बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर बन सकती है। वही दोस्तों बात कर जाए इंडियन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने वाली one of the most awaited film Acharya के बारे में, जो कि सिर्फ तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर ही रिलीज हो रही है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दे चले कि कोरतला शिवा के डायरेक्शन में बनने वाली एक्शन थ्रिलर फिल्म आचार्य, जिसके लीड में आपको मेगा स्टार्स यानी कि चिरंजीवी सर और मेगा पावर स्टार रामचरण भी नजर आने वाले हैं। दोस्तों लगभग डेढ़ सौ करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली इस एक्शन थ्रिलर फिल्म के ट्रेलर को, टीजर को और इस फिल्म के गानों को ऑडियंस की तरफ से काफी पसंद किया गया है। पहले तो दोस्तों ये फिल्म हिंदी में भी रिलीज होने वाली थी, लेकिन दोस्तों पता नहीं क्यों इस फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म की जो रिलीज है उसे कैंसिल कर दिया है। हिंदी में अब ये फिल्म रिलीज नहीं हो रही है, लेकिन दोस्तों ये फिल्म तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही दिन एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग लेने जा रही है। दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म की एडवांस को शुरू हुए दो से तीन दिन हो चुके हैं और इन तीन दिनों में इस फिल्म ने एडवांस से अभी तक सात करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर दिया है, जो कि एक तरह से आउटस्टैंडिंग एडवांस है। यह फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर टोटल लगभग सोलह सौ स्क्रीन पर रिलीज होने वाली है, जहां पर यह फिल्म अपने पहले ही दिन दुनिया भर से लगभग सत्तर से अस्सी करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है। दोस्तों बताते चले आपको कि आचार्य का इंतजार ऑडियंस काफी बेसब्री से कर रही थी और यही वजह है दोस्तों कि आचार्य इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस साल की one of the top opener film बन जाएगी और kgf chapter 2 को तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर काफी कड़ी टक्कर देगी। बात की जाए दोस्तों यहां पर kgf chapter 2 के अगले हफ्ते के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन और आज के Box Office Collection के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि kgf chapter 2 को रिलीज किए आज 14 दिन हो चुके हैं और इन 14 दिनों में इस फिल्म ने सिर्फ हिंदी ही नहीं बल्कि तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में कई सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया है। Prasanth neel के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों kgf chapter 2 को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जहां अपने पहले दिन तो एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग मिली थी, वहीं दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने अपने पहले ही हफ्ते में साढ़े सात सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को भी पार कर दिया था। दोस्तों इस फिल्म को ऑडियंस काफी पसंद कर रही है और यही वजह है कि इस फिल्म का अपने दूसरे हफ्ते का जो कलेक्शन है वो भी काफी धमाकेदार रहा है। दोस्तों हिंदी में इस फिल्म ने अभी तक 336 करोड़ रुपए की कमाई कर ली थी। आज के कलेक्शंस मिलाकर दोस्तों ये फिल्म पीके, संजू और टाइगर जिंदा है जैसी बड़ी फिल्मों के रिकॉर्ड्स को तोड़ रही है और आज हिंदी में लगभग 7 करोड़ रुपए की कमाई के साथ 343 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर रही है। तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो 125 करोड़ रुपए के आंकड़े को आज पार कर रहा है। साथ ही साथ दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो 950 करोड़ रुपए के आंकड़े को आज पार कर रहा है। आज दोस्तों ये फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर लगभग 18 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है, जिससे कि इस फिल्म का टोटल कलेक्शन 953 करोड़ रुपए का हो चुका होगा। और kgf chapter 2 सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी ब्लॉकबस्टर बन चुकी होगी। हालांकि दोस्तों अगले हफ्ते इस फिल्म के सामने तीन बड़ी फिल्में आ रही है, लेकिन दोस्तों जिस तरह की कमाई kgf chapter 2 Indian box office और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कर रही है, उम्मीदें हैं दोस्तों कि इस हफ्ते भी ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तीनों ही बड़ी फिल्मों को टक्कर देते हुए काफी अच्छी कमाई कर ले और लगभग 8 से 9 करोड़ रुपए की कमाई हिंदी में इस हफ्ते भी ले ले। यानी कि दोस्तों इस हफ्ते अगर इस फिल्म को 8 से 9 करोड़ रुपए की ओपनिंग मिलती है तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी ब्लॉकबस्टर बन सकती है और लगभग 450 करोड़ से ज्यादा की कमाई हिंदी में कर सकती है। आपको क्या लगता है दोस्तों इस हफ्ते Heropanti 2, आचार्य और Runway 34 क्या इस फिल्म को टक्कर दे पाएगी या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और बॉक्स ऑफिस बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।